स्वागत है YouTube channel 4G school में। आज हम पढ़ने वाले हैं इयत्ता आठवीं का हिंदी विषय, इसकी कविता नंबर आठ, कदम मिलाकर चलना होगा। इसके क्वेश्चन आंसर हम आज पढ़ने वाले हैं। इसके क्वेश्चन आंसर में हमने आपको निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ लिखो, ये भी आपको हल करके बताया है। उसके बाद में नंबर दो क्वेश्चन है, आकृति में दिए गए शब्दों को उचित जोड़ियाँ मिलाओ और तालिका बनाओ, ये भी हमने आपको हल करके बताया है। उसके बाद में एक वाक्य में उत्तर लिखो, ये भी हमने आपको हल करके बताया है। उसके बाद भाषा बिंदु, ये जो है इसको भी हमने अ, ये दोनों विरुद्धार्थी शब्द की जोड़ियाँ हमने इस ढूंढकर आपको लिख के बताई है। उसके बाद में अवयव के बारे में भी हमने बताया है। उसके बाद साथ ही कल्पना पल्लवन जो क्वेश्चन है ये भी हमने आपको हल करके बताया हुआ है। उसके बाद आते हैं उपयोजित लेखन, ये भी हमने आपको हल करके बताया है, एक कहानी लिख के आपको बताई है। उसके बाद में स्वयं अध्ययन में जो क्वेश्चन है रेड क्रॉस सोसाइटी के बारे में भी हमने आपको हल करके लिख के बताया है। तो बने रहिए आखिरी तक इस वीडियो में ताकि आपको पूरे क्वेश्चन आंसर किस तरह हल करना ये समझ में आए। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। और इसका अगर कविता आपने ना पढ़ी होंगी तो हमारे आठवीं क्लास के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहाँ पे कविता नज़र आएंगे और बहुत सारे सब्जेक्ट आपको नज़र आएंगे। आप पढ़िए, पढ़ाई पूरी कीजिए। चलते क्वेश्चन आंसर की ओर। सूचना के अनुसार कृतियाँ करो। एक, निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ लिखो। नंबर एक, अरमानों को दलना होगा। इसका जो कविता का पंक्ति का अर्थ है वह हमने आपको आपके लिख के बताया है। देखिए, कवि कहते हैं कि हमें निरंतर कदम मिलाकर आगे ही बढ़ना होगा, बढ़ते रहना है। इसके लिए हमें अपने अरमानों, अपनी अभिलाषाओं की परवाह नहीं करनी है। कवि का कहना है कि हमारी अभिलाषाओं, हमारी इच्छाओं का कोई महत्व नहीं है, महत्व है हमारे उद्देश्यों का। मतलब जो हमारा गोल है उसकी तरफ हमने ध्यान देना चाहिए और छोटे-छोटे चीज़ों के ऊपर नज़र नज़रअंदाज हमें करना चाहिए। इसके लिए हमें अपनी सारी अभिलाषा, जो इच्छा है, उसको तिलांजलि देनी होगी, मतलब उसको त्यागना होगा, ऐसा उनका कहना है। मतलब जो बड़ा अगर ध्येय हमको साध्य करना है तो छोटे-छोटे चीज़ें हमें छोड़ना होंगी, ऐसा उनको कहना है। इस पंक्ति का अर्थ ऐसा होता है। आइए नंबर दो देखते हैं। पीड़ाओं में पलना होगा, मतलब इसका जो अर्थ होता है जीवन सदा ए, एक सा नहीं रहता, मतलब एक सरीका ही पूरा समय नहीं रहता है, उसमें उतार चढ़ाव आते रहते हैं।
जीवन में जब कठिन परिस्थितियाँ परिस्थिति आती है तो उनसे होने वाले कष्टों को स्वीकार करना होगा और हमें जीने के लिए सीना तान कर साहस पूर्वक तैयार रहना होगा। उस पीड़ा को हँसते हँसते सह लेना होगा। मतलब इस का अर्थ होता है कि हमें हमेशा नवे जो जोखिम है, नवी जो आने वाली अपॉर्चुनिटी है या फिर कोई आने वाला ध्येय है, जो ये परेशानी है, उसके लिए हमेशा हमें तैयार रहना होगा। खुशी हो, गम हो, उसको साहसपूर्वक अपने हँसी खुशी उसको स्वीकार करना होगा और सीना तान कर उसके आगे खड़े रहना है और हमेशा हँसते रहना है, ऐसा उनका कहना है। अभी नंबर दो, आकृतियों में दिए शब्दों की उचित जोड़ियाँ मिलाओ और तालिका में लिखो। अभी यहाँ पे आपकी आकृति दी गई थी, इस तरह से उसमें शब्द थे, प्रलय, असंख्य, उनको उचित काव्य जो पंक्ति आई है उनके हिसाब से जो जॉइंट शब्द है साथ में लिखे गए उनको आपको लिखना है सामने सामने। मतलब प्रलय के बाद आता है घोर घाट, उन्नत के बाद आता है मस्तक, असंख्य के बाद आता है बलिदान, उभार के बाद सीना। ये आप क्वेश्चन आंसर आपको समझ, इसका आंसर समझने के लिए आप कविता में जाके देख सकते हो। कविता के बाद आपको ये प्रलय के बाद ये शब्द आपको नजर आएंगे, तो आप इस तरह से उनके साथ में आए हैं, इसलिए हमने जोड़ियाँ बना के इनको लिख के आपको बताया है। नंबर तीन, एक वाक्य में उत्तर लिखो। एक, आग की ज्वालाएं कहाँ बरसेंगी? मतलब कहाँ पे आग की ज्वाला बरसने वाली है, उसका उत्तर है आग की ज्वाला सिर पर बरसेंगी। नंबर दो, क्या बनकर ढलना होगा? पावस बनकर ढलना होगा। मतलब हमें जो भी है इसका आंसर आपको आपको लिख के बताया है आपको समझने के लिए। आइए तीन क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, आप देखते हैं भाषा बिंदु। अ, पद्य पाठों में आए विरुद्धार्थी शब्द जोड़िया की सूची बनाओ। मतलब जो विरुद्धार्थी अपोजिट वर्ड्स इस पद कविता में आए हैं आपको उसकी जोड़ियां बनानी है पद्य में। हास्य, रुदन, उद्यान, वीरान। उद्यान मतलब गार्डन जो आप कह सकते हो, और वीरान मतलब जो एकदम कुछ भी आपको झाड़ पौधे कुछ भी नजर ना आएंगे, बंजर जमीन जिसे कहा जाता है। अपमान मतलब सम्मान, उजियारा अंधकार, जीत हार, असफल सफल, अहंकार प्रेम, अंधेरा उजाला, खुशियाँ गम, क्षणिक दीर्घ। ये हमने आपको बहुत सारे विरुद्धार्थी शब्द लिख के बताए हैं। कविता में आपको चार लिखना है, उसके क्वेश्चन के हिसाब से आप, आप कोई भी चार इसमें से लिख सकते हो। अभी आ देखिए, इसका आप पढ़ने वाले हैं। पाठ में प्रयुक्त अवयवों को ढूंढकर उनके भेद लिखो। उसमें नीचे प्रयुक्त अवयव अवयव जो है हमें उनको ढूंढना है और उनका भेद लिखना है। के नीचे संबंध बोधक मतलब संबंध बता रहा है किसके नीचे। सिर पर क्रिया विशेषण, सिर क्रिया विशेषण अवयव बता रहा है कहाँ पे क्रिया हो रही है। यदि समुच्चय बोधक अव्यय, यदि ये समुच्चय बोधक अव्यय, अब क्रिया विशेषण अव्यय कब क्रिया हो रही है ये आपको समझा रहा है, इसलिए ये क्रिया विशेषण अव्यय है। इस तरह से अव्यय के भेद हमने ढूंढे हैं और लिखे, आप भी लिख सकते हैं अपने हिसाब से। आइए आगे देखते हैं कल्पना पल्लवन जो क्वेश्चन है आपके हिसाब से आपको लिखना है। पीड़ाओं में पलना होगा, इस पंक्ति के से संबंधित अपने विचार लिखो। मतलब आपको क्या समझ में आता है, आपके विचार आपको लिखना है। हमने आपको एक उदाहरण तौर पर विचार किस तरह से किया जाता है या किस तरह से इसमें समझना आना, आना चाहिए ये आपको लिख के बताया है। देखिए, मनुष्य के जीवन में सुखी और सुख और दुख दोनों आते हैं। सुख के दिनों में मनुष्य प्रसन्न रहता है, उसके सारे कार्य व्यापार सुचार रूप से चलते रहते हैं। लेकिन जब मनुष्य के दुख के दिन आते हैं तो उसे जीवन में कष्ट ही कष्ट दिखाई देते हैं। कष्ट से वह घबरा जाता है, जबकि मनुष्य को सुख और दुख दोनों स्थिति में सामान्य बनकर रहना चाहिए। सुख के दिन भोगने का आनंद लिया है तो दुख के समय भी उसी तरह सीना तान कर हिम्मत के साथ जीना चाहिए। दुख के बाद सुख और सुख के बाद दुख मनुष्य के जीवन का चक्र है, इसलिए दुख से घबराना नहीं चाहिए, बल्कि दुख का भी सुख की भांति ही स्वागत करना चाहिए। ऐसा यहाँ पे इस पंक्ति में बताया गया। मतलब सुख दुख आते देते आते जाते रहते हैं, उनका हमने विचार नहीं करना चाहिए, बस जीवन जीना है, जो अच्छी तरह से जीना है, यह हमको इस कविता से बोध लेना चाहिए। शब्दों के आधार पर कहानी लिखो, उपयोजित लेखन है ये। आपको शब्द दिए गए, रोशनी, पलंग, पत्र, पहाड़ी, इसके हिसाब से आपको एक कहानी तैयार करनी है और वो लिखना है। हमने आपको कहानी लिख के बताई है, देखिए। वार्षिक परीक्षा के बाद लंबी छुट्टियां शुरू हो गई थी। मानव को पहले दो चार दिन तो अच्छा लगा। सुबह SCHOOL जाने के लिए जल्दी नहीं उठना पड़ता था, आराम से देर तक सोता, फिर कुछ व्यायाम आदि करके गृह गृह कार्य करने बैठ जाता। ने शाम को भी वही किसी मित्र के घर चला जाता, कभी कोई उसके घर आ जाता। पर धीरे धीरे उसके सभी मित्र छुट्टियों को बिताने मुंबई से बाहर चले गए। गृह कार्य भी पूरा हो गया। तब उसे समय बिताना बड़ा कठिन लगने लगा। तभी मानव के मामा जी का पत्र आया कि उनकी लड़की का वह विवाह पंद्रह दिन बाद है। मानव यदि कुछ दिन पहले यहाँ आ जाए तो विवाह के कामों में मुझे कुछ सहायता मिल जाएंगी। मानव के मामा जी इगतपुरी रहते थे। मानव के नाना जी अपने इलाके के बड़े ज़मींदार थे। उसे वहाँ जाना हमेशा अच्छा लगता था। नाना नानी, मामा मामी सभी उससे बहुत प्यार करते थे। उनका आलीशान एक घर एक पहाड़ी पर था। मानव अगले दिन ही इगतपुरी के लिए रवाना हो गया। मामा जी के घर में शादी की तैयारियां बड़े ज़ोर शोर से चल रही थी। मानव को ठहरने के लिए जो कमरा दिया गया था उसमें बहुत बड़ी बड़ी खिड़कियां थी। संयोग से उसी दिन पूर्णिमा थी। उसने अपना पलंग एक खिड़की के पास बिछा लिया। बाहर आकाश में पूनम का चांद चमक रहा था और उसकी रोशनी मानव के पलंग पर फैल रही थी। कहा जाता है तो मुंबई में उसके घर में कहीं से भी चांद के दर्शन नहीं हो पाते थे और यह चांद अपनी सोलह कलाओं के साथ मानव का स्वागत कर रहा था। मानव चांद के एक सौंदर्य को देखकर आश्चर्यचकित भी था और अत्यंत खुश भी था। इस तरह से इस कहानी को हमने आपको वर्ड्स जो चार आए थे, पहाड़ी, पलंग, रोशनी, पलंग, पत्र, ये हमने आपके हिसाब से लिख के बताया है। आप अपने हिसाब से कहानी लिख के कंप्लीट कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। आइए अभी देखते हैं आखिरी जो क्वेश्चन है स्वयं अध्ययन का। रेड क्रॉस सोसाइटी के बारे में अंतर्जाल से जानकारी लिख पढ़कर लिखिए। अंतर्जाल मतलब इंटरनेट से आपको मालूमात लेना है और लिखना है। उत्तर, एक समय इटली और ऑस्ट्रेलिया के बीच भयंकर युद्ध चल रहा था। जीतने की धुन में आगे बढ़ने और शत्रु सैनिकों को मारने का जुनून दोनों पक्षों पर सवार था, पर मृतकों की और घायलों की देखभाल की किसी पक्ष को चिंता न थी। उन्हें दयनीय दुर्दशा में पड़े रहना पड़ता था। इस समय पर जेन जेनेवा बैंक के एक कर्मचारी जिन हेनरी ड्यूनेट ने भावनापूर्ण मन स्थिति में विचार किया और तत्कालीन उपाय सोचा। उन्होंने नौकरी छोड़ दी, फ्रांस दालजेरिया में एक फार्म खरीदा और दोनों पक्षों से संपर्क साध कर इस बात पर सहमति की कि घायलों की चिकित्सा और मृतकों की अंत्येष्टि की उन्हें दी जाए, मतलब उनको एक अनुमति दी जाए। इस प्रयास का नाम रखा गया रेड क्रॉस। उसका आरंभ तो छोटे रूप में हुआ, पर आए दिन होने वाले युद्धों में उन उसकी उपयोगिता बढ़ बहुत बढ़ गई। अनेक देशों की सरकारों ने इससे सहयोग किया। एक आचार संहिता बनी कि युद्ध में क्षेत्र में घायल को उठाने के लिए जाने वाले रेड क्रॉस वाहनों को कोई रोकेगा नहीं। रेड क्रॉस की आज बहुत ही समुन्नत स्थिति है। उनका श्रेय ड्यूनेंट को है, जिन्होंने, जिन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला था। मतलब आप देख सकते हो, आपको नज़र आएगा कि किस तरह से एक छोटी सी मूवमेंट आज बड़ी चलवल या बड़ी एक एक्टिविटी बन गई है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया रेड क्रॉस सोसाइटी को जानती है। तो इस तरह से छोटी चीज़ कब बड़ी बन जाएंगी ये मालूम नहीं पड़ता, इसलिए आप कोई भी छोटी अच्छी चीज़ को शुरुआत कीजिए। अगर ऊपर वाले ने चाहा तो आपकी उस छोटी पहल को वो कब बड़ी करके लोगों में उसकी चाह बढ़ा देगा और आपको प्रसिद्ध की या अच्छे काम के लिए कौन सा पुरस्कार मिल जाएगा ये आपको भी मालूम नहीं पड़ेगा। इसलिए अच्छे काम करते रहिए, इस तरह से हमको इससे सीख मिलती है। तो बने रहिए इसी तरह से अलग-अलग वीडियो के क्वेश्चन आंसर के लिए और सबक के क्वेश्चन, सबक के वीडियो के लिए हमारे इस YouTube channel 4G SCHOOL पर। तो आपकी, आपकी पूरी पढ़ाई मुकम्मल हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।